हेलो एवरीवन, दोस्तों, क्या आप अपने जीवन में संघर्ष कर रहे हैं? तो इस वीडियो को पूरा देखिए। एक समय एक मूर्तिकार मूर्ति बनाने के लिए कुछ पत्थर ढूंढ रहा था। उसे जंगल में एक सुंदर सा पत्थर मिला और सोचा कि यह पत्थर मूर्ति बनाने के लिए उचित होगा। जंगल से लौटते समय रास्ते में उसे एक और पत्थर दिखाई दिया। उसे वो पत्थर भी मूर्ति बनाने के लिए बिल्कुल सही लगा। उसने उस पत्थर को भी अपने उस पत्थर के साथ रखा और दोनों पत्थर को लेकर वो घर लौट आया। घर आकर उसने अपने औजार निकाले और पहले पत्थर पे जो उसे जंगल में पहले मिला था उस पे काम करने लगा। मूर्तिकार ने जैसे ही उस पत्थर पर छेनी हथौड़े से प्रहार किया, वो पत्थर चिल्लाने लगा, मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो, मुझे दर्द हो रहा है, तुम किसी और पत्थर से मूर्ति बना लो। पत्थर मूर्तिकार से विनती करने लगा। मूर्तिकार को उस पत्थर पर दया आ गई और उसने उस पत्थर से मूर्ति बनानी छोड़ दी। मूर्तिकार ने रास्ते में मिले उस दूसरे पत्थर से मूर्ति बनाने की सोची और उस पे काम करना शुरू कर दिया और कुछ दिन में भगवान की मूर्ति बनाकर तैयार कर ली। नगर से कुछ लोग भगवान की मूर्ति को खरीदने आए। उन्हें वो भगवान की मूर्ति बहुत ही ज्यादा पसंद आई और मूर्तिकार से खरीद लिया। उन लोगों को एक पत्थर की आवश्यकता थी जो कि भगवान के समक्ष उस पत्थर पर नारियल फोड़ने के लिए हो। वहीं पास में रखा वो पहले वाला पत्थर जो चिल्ला रहा था ना, वो उनको पसंद आ गया और उसे भी वो अपने साथ लेकर चले गए। मूर्ति स्थापना के बाद उस पत्थर को भी मूर्ति के समक्ष स्थापित कर दिया गया। लोग मंदिर में पूजा करने के लिए आने लगे और उस मूर्ति की पूजा करते, फूल चढ़ाते, दूध चढ़ाते और उस पत्थर पर नारियल फोड़कर उसका जल भी चढ़ाते। उस पत्थर पर नारियल फोड़ा जाता तो वो पत्थर बहुत परेशान होता था। वो चिल्लाता, मुझ पर नारियल मत फोड़ो, मुझे दर्द हो रहा है। पर उसकी कौन सुनता? कोई नहीं सुनता उसकी। पहले पत्थर ने दूसरे पत्थर यानी कि मूर्ति बने पत्थर से पूछा कि लोग तुम पर फूल, माला, दूध, प्रसाद ये सब क्यों चढ़ाते हैं और मुझ पर नारियल क्यों फोड़ते हैं? तब मूर्ति ने कहा, जब मूर्तिकार ने तुम पर कारीगरी करने की सोची तो तुम्हें दर्द हुआ और मूर्तिकार को मूर्ति बनाने से रोक दिया। अगर तुम मूर्तिकार को उस दिन नहीं रोकते तो तुम आज मेरी जगह होते। पहले पत्थर को दूसरे पत्थर यानी कि मूर्ति बने पत्थर की बात समझ आ गई और उसने आसान रास्ता चुना, इसीलिए आज वो तकलीफ में है।
Moral of the story. दोस्तों, हमें यह कहानी बताती है कि कठिन वक्त सबकी जिंदगी में आता है, आज नहीं तो कल जरूर आएगा। लेकिन उस कठिन वक्त का सामना करने के लिए क्या आप तैयार हैं? अपनी जिंदगी का मजा जरूर लीजिए, पहले आगे आने वाले कठिन दिनों की तैयारी करने के बाद, क्योंकि जब कठिन वक्त आता है ना, तब आपको मौका नहीं मिलेगा। एक बार सोच लो कि अपनी जिंदगी में संघर्ष और चुनौतियों से हम डरते हैं, लेकिन संघर्ष ही हमें और मजबूत बनाता है। अगर जिंदगी में कोई कठिन परिस्थितियां आएं तो घबराइए मत, बल्कि हंसकर उसका सामना कीजिए। आपको अगर कहानी अच्छी लगी हो तो इसे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ में ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ फॉलो कीजिएगा और अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। कमेंट करके बताइए कि ये कहानी आपको कैसी लगी। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नई कहानी के साथ।